Hello friends, study with Mayank की Current Affairs सेशन में आपका स्वागत है। ये current affair SSC, banking, railway, state PCS, CDS, CAPF, NDA और अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम आदि में सहायक होंगे। आज की डेट है 16 सितंबर 2021। तो चलिए आज का करंट अफेयर शुरू करते हैं। अभियंता दिवस यानी कि इंजीनियर्स डे निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शन ए 15 सितंबर, ऑप्शन बी 10 जनवरी, ऑप्शन सी 12 मार्च, ऑप्शन डी 18 जुलाई। देखिए, देश में प्रतिवर्ष जो है 15 सितंबर को अभियंता दिवस के रूप में मनाया जाता है। अभियंता दिवस भारत के सुविख्यात इंजीनियर डॉक्टर मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया के जन्म दिवस के उपलक्ष्य में मनाया जाता है, जिन्हें आधुनिक भारत के विश्वकर्मा के रूप में जाना जाता है। एम विश्वेश्वरैया का जन्म जो है वो आपका 15 सितंबर 1861 को मैसूर कर्नाटक के मुदेनाहल्ली नामक स्थान पर हुआ था। भारत सरकार ने वर्ष 1968 में उनकी जन्मतिथि को अभियंता दिवस घोषित किया था। डॉक्टर मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया को सिंचाई डिजाइन के मास्टर के रूप में भी जाना जाता है। वर्ष 1955 में उनकी अभूतपूर्व तथा जनहितकारी उपलब्धियों के लिए उन्हें देश के सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न से नवाजा गया। जब वो 100 वर्ष के हुए तो भारत सरकार ने उनके सम्मान में डाक टिकट भी जारी किया। उन्हें ब्रिटिश नाइटहुड अवार्ड से भी सम्मानित किया गया था। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन ए 15 सितंबर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में श्रीलंका के किस तेज गेंदबाज ने क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से संन्यास लेने की घोषणा की है? Option A Kusal Perera, option B Lasith Malinga, option C Siran Fernando, option D Nuwan Pradeep. देखिए, श्रीलंका के स्टार तेज गेंदबाज लसित मलिंगा ने 14 सितंबर 2021 को क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से संन्यास लेने की घोषणा कर ली है। मलिंगा टेस्ट और वनडे में सब वनडे से पहले ही संन्यास ले चुके थे। मलिंगा ने 83 अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी में 107 विकेट झटके हैं। 6 रन देकर 5 विकेट उनका बेस्ट रहा है। लसित मलिंगा के नाम लगातार 4 गेंद पर 4 विकेट झटकने का रिकॉर्ड है। उन्होंने यह कारनामा 2 बार इंटरनेशनल क्रिकेट में किया है। मलिंगा ने न्यूजीलैंड के खिलाफ साल 2019 में टी ट्वेंटी मैच में ये उपलब्धि दूसरी बार हासिल की थी। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन बी होगा आपका लसित मलिंगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में किस राज्य की सरकार ने इस साल भी दिवाली को देखते हुए पटाखों पर प्रतिबंध लगा दिया है? Option A Bihar, option B Jharkhand, option C Delhi, option D Assam.
देखिए, केजरीवाल सरकार ने इस साल भी दिवाली को देखते हुए पटाखों पर प्रतिबंध लगा दिया है। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने ट्वीट कर इसकी जानकारी दी। केजरीवाल ने कहा कि पिछले तीन साल से दिवाली के समय दिल्ली के प्रदूषण की खतरनाक स्थिति को देखते हुए पिछले साल की तरह इस बार भी हर प्रकार के पटाखों के भंडारण, बिक्री एवं उपयोग पर पूर्ण प्रतिबंध लगाया जा रहा है, जिससे लोगों की जिंदगी बचाई जा सके। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन सी, दिल्ली। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। दक्षिण कोरिया के प्रतिस्पर्धा आयोग ने मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम में अपने दबदबे का दुरुपयोग करने को लेकर गूगल पर निम्न में से कितने करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है? ऑप्शन ए 1005 करोड़ रुपए, ऑप्शन बी 1105 करोड़ रुपए, ऑप्शन सी 1805 करोड़ रुपए, ऑप्शन डी 1305 करोड़ रुपए। देखिए, दक्षिण कोरिया ने जो है गूगल पर 177 मिलियन डॉलर, जो कि करीब आपका 1305 करोड़ रुपए होगा, का जुर्माना लगाया है। गूगल पर यह जुर्माना मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम और ऐप मार्केट में अपने दबदबे का गलत फायदा उठाने के लिए लगाया गया है। हाल ही में दक्षिण कोरिया में गूगल के एकाधिकार को कम करने के लिए एक बिल पास किया गया था, जो अब कानून बन चुका है। खास बात यह है कि गूगल पर इतना बड़ा जुर्माना इस कानून के लागू होने के तुरंत बाद लगाया गया है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन, ऑप्शन डी 1305 करोड़ रुपए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में जोमैटो को किस, जोमैटो के किस को फाउंडर ने हाल ही में इस्तीफा दे दिया है? Option A Gaurav Gupta, option B Deependra Goyal, option C Mahesh Agarwal, option D Ramesh Goyal. देखिए, जोमैटो के को फाउंडर गौरव गुप्ता ने इस्तीफा दे दिया है। वे कंपनी में सप्लाई डिवीजन के हेड थे। करीब दो महीने पहले जोमैटो ने खुद को शेयर बाजार में सूचीबद्ध कराया था। कंपनी के आईपीओ में गौरव गुप्ता की बड़ी भूमिका थी। वे साल 2015 में जोमैटो से जुड़े थे। उन्हें साल 2018 में कंपनी का चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर बनाया गया था। गुप्ता ने जोमैटो को न्यूट्रिशन और ग्रोसरी बिजनेस शुरू करने पर फोकस किया था। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए गौरव गुप्ता। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग का अध्यक्ष निम्न में से किसे नियुक्त किया गया है? Option A Amitabh Tyagi, option B Mohan Prasad, option C Iqbal Singh Lalpura, option D Pramod Kumar Singh. देखिए, पंजाब कैडर के पूर्व आईपीएस अधिकारी सरदार इकबाल सिंह लालपुरा ने हाल ही में राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष के रूप में कार्यभार संभाल लिया है। अल्पसंख्यक आयोग एक सांविधिक निकाय है जिसकी स्थापना राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग अधिनियम 1992 के तहत की गई थी। यह निकाय भारत के अल्पसंख्यक समुदाय के अधिकारों और हितों की रक्षा हेतु अपील के लिए एक मंच के रूप में कार्य करता है।
राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग अधिनियम के मुताबिक आयोग में अध्यक्ष तथा उपाध्यक्ष समेत कुल सात सदस्य का होना अनिवार्य है, जिसमें आपका मुस्लिम, ईसाई, सिख, बौद्ध, पारसी और जैन समुदाय के सदस्य शामिल हैं। प्रत्येक सदस्य का कार्यकाल पद धारण करने की तिथि से तीन वर्ष की अवधि तक होता है। एक महत्वपूर्ण निकाय के रूप में राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग भारत के अल्पसंख्यकों का प्रतिनिधित्व कर प्रदान करता है, जिससे उन्हें लोकतंत्र में अपने आप को प्रस्तुत करने का अवसर मिलता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन सी, इकबाल सिंह लालपुरा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तमिलनाडु सरकार ने सरकारी नौकरियों में महिलाओं के आरक्षण को 30 प्रतिशत से बढ़ाकर निम्न में से कितने प्रतिशत करने की घोषणा की है? ऑप्शन ए 50 प्रतिशत, ऑप्शन बी 40 प्रतिशत, ऑप्शन सी 60 प्रतिशत, ऑप्शन डी 45 प्रतिशत। देखिए, तमिलनाडु सरकार ने सरकारी नौकरियों में महिलाओं के लिए कोटा 30 प्रतिशत से बढ़ाकर जो है वो आपका 40 परसेंट कर दिया है। राज्य के वित्त और मानव संसाधन प्रबंधन मंत्री पालनीवेल थियागराजन ने कहा कि लैंगिक समानता बदलाव लाने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगी और सरकार महिलाओं के लिए नौकरी के कोटो, कोटा में वृद्धि को लागू करने के लिए आवश्यक संशोधन पेश करेगी। रोजगार एवं प्रशिक्षण विभाग द्वारा उपलब्ध कराए गए 2017-18 के आंकड़ों के अनुसार राज्य सरकार राज्य के अंडरटेकिंग और स्थानीय निकायों के 8.8 लाख कर्मचारियों में से 2.92 लाख महिलाएं थी। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन बी 40 प्रतिशत। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने हाल ही में संपन्न हुए टोक्यो 2020 ओलंपिक खेलों से एक तरफा हटने पर किस देश को निलंबित कर दिया है? ऑप्शन ए चीन, option B Iran, option C Uttar Korea, option D Japan. देखिए, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने हाल ही में संपन्न हुए टोक्यो 2020 ओलंपिक खेलों में एक तरफा हटने पर उत्तर कोरिया को निलंबित कर दिया है। आईओसी ने उत्तर कोरिया पर यह भी आरोप लगाया है कि इसने अफगानिस्तान से ओलंपिक समुदाय के लगभग 100 सदस्यों को मानवीय वीजा पर तालिबान नियंत्रित देश छोड़ने में मदद की है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन सी उत्तर कोरिया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। प्रतिवर्ष दक्षिणी क्षेत्र के देशों के आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक विकास को बढ़ावा देने हेतु अंतर्राष्ट्रीय दक्षिण दक्षिण सहयोग दिवस का आयोजन कब किया जाता है? ऑप्शन ए 12 सितंबर, ऑप्शन बी 13 सितंबर, ऑप्शन सी 14 सितंबर, ऑप्शन डी 15 सितंबर।
देखिए, प्रतिवर्ष जो है 12 सितंबर को दक्षिणी क्षेत्र के देशों में देशों के आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक विकास को बढ़ावा देने हेतु अंतर्राष्ट्रीय दक्षिण दक्षिण सहयोग दिवस का आयोजन किया जाता है। मूलतः दक्षिण दक्षिण सहयोग का आशय ग्लोबल साउथ की परिधि में आने वाली विकासशील देशों के बीच तकनीक सहयोग को बढ़ावा देना है। दक्षिण दक्षिण सहयोग विकासशील देशों का ज्ञान, कौशल, विशेषज्ञता और संसाधनों को समझना, साझा करने में मदद करता है ताकि उनके विकास लक्ष्यों को सतत प्रयासों के माध्यम से पूरा किया जा सके। यह दिवस जो है 138 सदस्य देशों द्वारा विकासशील देशों के बीच तकनीकी सहयोग को बढ़ावा देने और लागू करने हेतु वर्ष 1978 में Buenos Aires plan of action को अपनाने की याद में मनाया जाता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन ए 12 सितंबर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। वर्ष 1893 में शिकागो में भारतीय विचारक और आत्म अध्यात्मवादी स्वामी विवेकानंद द्वारा दिए गए ऐतिहासिक भाषण की याद में यूनिवर्सल ब्रदरहुड डे कब मनाया जाता है? ऑप्शन ए 10 दिसंबर सितंबर, ऑप्शन बी है आपका 11 सितंबर, ऑप्शन सी 12 सितंबर, ऑप्शन डी 13 सितंबर। देखिए, वर्ष 1893 में शिकागो में भारतीय विचारक और अध्यात्मवादी सॉरी अध्यात्मवादी स्वामी विवेकानंद द्वारा दिए गए ऐतिहासिक भाषण की याद में प्रतिवर्ष 11 सितंबर को यूनिवर्सल ब्रदरहुड डे मनाया जाता है। स्वामी विवेकानंद द्वारा प्रतिष्ठित भाषण 11 सितंबर से 27 सितंबर 1893 तक आयोजित पहली विश्व धर्म संसद में दुनिया भर के प्रतिनिधियों के बीच दिया गया था। यह भाषण अपने शुरुआती शब्द अमेरिकी बहनों और भाइयों के लिए काफी लोकप्रिय है, जिसके लिए उन्हें दो मिनट का लंबा स्टैंडिंग ओवेशन स्टैंडिंग ओवेशन मिला था। अपने भाषण में उन्होंने धार्मिक सर्वोच्चता के, के विचार का विरोध किया और न केवल पारस्परिक सहिष्णुता एवं धार्मिक स्वीकृति के संदेश का विचार प्रचार किया, बल्कि दोनों को परिभाषित करने तथा दोनों के बीच अंतर को स्पष्ट करने का भी प्रयास किया। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन बी 11 सितंबर। तो ये थे आज के करंट अफेयर। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूले। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। और कमेंट में कुछ बच्चे मयंक सर के बारे में पूछ रहे हैं, मैंने जैसे पहले भी बता चुकी हूँ और टेलीग्राम में भी आपको मिल चुका होगा कि मयंक सर का एक छोटा सा सर्जरी हुआ है, जिसके चलते उन्हें अभी थोड़ा डॉक्टर ने रेस्ट करने के लिए कहा है, तो अभी उनकी तबीयत ठीक नहीं हुई है। जैसे ही ठीक होती है आप लोग को ज्वाइन करेंगे, तो प्लीज़ आप लोग तब तक रिविजन करते रहिए। Thanks for watching, have a nice day, take care.